सो हेलो गाइज, वलकम बैक तो मैं चैनल, इस अक्षे कश्चप और यू आर वाचिंग अक्षेज व्लॉग्स सो गाइज यह मेरा सेकेंड व्लॉग है और जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने अभी हाल पिलाल में अपना यूटूब चैनल स्टार्ट करा है सो आज की जो हमारी व्लॉग होने वाला है वह एक अन्बॉक्सिंग व्लॉग होने वाला है सो आज हम बोया बी वाई एंवान माइक की अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं सो चलिए चलते हैं देखते हैं कि क्या होता है और करते हैं इसे अन्बॉक्स सो यह है हमारा माइक जो कि हमने एमाज़ॉन से ओर्डर करा था सो चलिए करते हैं इसको अन बॉक्स और देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर सो यह हमारा हुआ बॉक्स ओपन और हमें यह देखने को मिल जाता है इसको रखते हैं साइड करते हैं इसके बारें बात यह हमें मिल जाता है यह हमारा बोया का बाइवन एमवन माइक जो कि जिसकी पैकिंग काफी अच्छी है क्वालिटी काफी अच्छी हमें देखने को मिल जाती है और हमें यहाँ पर आप देख सकते हैं देहां आप बोया का ब्रेंडिंग होता हूँ करते हैं इसको अपन देखते हैं क्या मिलता है अंदर so यह हमारे लिए हमें मिलता अंदर हमारा तो माइक और यह कुछ यह हमारा है वारंटी कार्ड जैसे हम देख सकते हैं वारंटी कि इसको रिखते हैं side में और यह हमाई मिल जाती है booklet?.. जो कि हमें बताते हैं कि हमें mais को कैसे यूज करना है इसको आप पड़ सकते और देख सकते हैं यसके बारे में भीreu तो करते हैं कि तरह ये कुछ आपने स्मार्ट फोन में टैब में और लैप्टॉप में अपने DSLR में एजली कनेट करके आप इसको यूज कर सकते हैं आते हैं हमारे इस ब्लैक केस के उपर हमें या पे ब्लैंडिंग के साथ बहुत ही क्लासिक सा हमें ब्लैक लुक देखने को मिल जाता है så देखते हैं अंदर हमें क्या-क्या मिलता है? सो अंदर हमारे लिए ये चीज़ें मिलती हैं सो यह है हमारा में मािक जैसे कि हम आप देख सकते हैं यहापे यह जो है यह हमारा मेन माइक है जिसके अंदर से हमारा इंपुट वोईज जाएगा जो कि हमारा मेन आप जो कि हम यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे और इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है देखने में हाथ में लेने में क्वालिटी काफी प्रीमियम सी है अच्छी क्वालिटी है और हमें यहाँ पे एक छोटा सा हमारा यह पावर पैक मिल जाता है जिसके अंदर हम इस सेल जो हमें इसके साथ सेल मिला है हम उसको सेल को इन करके हम इसको आन कर सकते हैं यहां से हम इसको open कर सकते हैं यह हमारा यहां से open होगा तो इसको open करके इसके साथ हमें एक cell मिला है cell आता है तो हम इसको यहां पे उस cell को in कर सकते हैं तो यह हमारा था cell लगाने का point और इसके नीचे हमें मिल जाता है यह जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर अगर आप अपने स्मार्टफोन में इस माइक को यूज कर रहे हैं तो आप नीचे करके यहां पर स्मार्टफोन के पॉइंट पर सकते हैं और अगर आप camera में माइक को इन करके shoot कर रहे हैं तो आप इसको camera वाले point पर कर सकते हैं तो यह थी हमारे कुछ बात power हमारे छोटा से power pack के बारे में और हमको यहाँ पे इसके साथ black color की 20 meter की हमें यहाँ पे इसके साथ tar मिल जाती है जो की बहुत अच्छी एक distance है सब यूटूबर्स के लिए और हमें आपे मिल जाता है हमारा यह 3.5 mm का connector और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या मिलता है तो यह हमारी कुछ चीज़े इसके अंदर हमें मिलती है यह यह हमें मिलता है हमारा cell यह हमारी accessories हमें mic की accessories है यह तो यहाँ पर देख सकते हैं यह cell हमको मिलता है हमारे power pack के लिए और यह हमें मिल जाती है एक cap हमारे mic के लिए जो कि हम इसको यहाँ पर use करेंगे हमारे mic के लिए जो कि एक अच्छी quality की हमें देखने को मिल रही है और यह cap हमें mic की जो हमारी voice है वो काफी बहार की जो noise वगरा उसको clear करेगी और एक अच्छी noise हमें देगी तो काफी अच्छी quality में हमको यह मिल जाती है और साथ साथ हमको एक यह connector मिलता है जो कि आप इसको इसकी use के according इसको use कर सकते है अगर आपके पास बड़ा कोई jack है तो आप इसको इसके अंदर input करके आप इसको use कर सकते है अब यह हमें मिल जाती है एक हमारे mic के लिए clip देखते हैं इसकी quality और इसके बारे में क्या है तो हमें यह हमारे mic के लिए हमें यहाँ पर एक clip मिल जाती है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह पूरा metal का clip है इसकी भी quality काफी अच्छी है तो आप इसको basically आप इस clip को यहाँ पर अपने mic के पास यहाँ पर use कर सकते हैं यह इस तरह से तो अब यह हमारा mic ready हो गया यह collar पर आप लगा के इसको use कर सकते हैं तो गाइस यह थी आज के हमारी unboxing BOYA BY M1 Mic के unboxing तो आपको वीडियो पसंद आई होगी तो आपको वीडियो कैसे लगी मुझे comment box में comment करके जरूर बताईएगा तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तिल देन गुडबाई टेक केर तो आपको वीडियो में कमत सबी है